हेलो फ्रेंड्स मैं इंजिनियर विरेंद विश्करमा बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूट्यूब चैनल वीर विल्डाउस इंजिनिरिंग में एक और नय वीडियो लेक्चर साथ फ्रेंड्स आज मैं जो बात करने वाला हूँ ये एक इतना महत्पूर्ण टॉपिक है अगर आप घर बना रहे हैं तो आपको सबसे पहले ये चीज की जानकारी ले लेना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है यानि कि सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण है आपके बीम, कॉलम, स् इस तरह से बन रहा हैं और आपका घर कहीं कमजोर तो नहीं या गिरेगा तो नहीं इस बात की आप जानकारी कैसे पता कर सकते हैं वो भी फ्री में आपको इसके लिए कोई चार्ज भी नहीं देना होता और मैं ये बात मानता हूँ अभी तक ये वीडियो आपको प्रेंड्स अब मैं सबसे पहले सीधर टॉपिक पर बात करता हूँ और आपको एक चीज बता देता हूँ कि जब आप घर बना रहें आपने घर बनाना स्टार्ट किये तो आपकी प्रोसेस थोड़ा स्पीड में बताता हूँ मैं कि आपका फांडेशन वर्क फिर बिग वर बीम, कॉलम, स्लैब इस तरह से आपके वर्क स्टार्ट होते हैं और इससे भी पहले आपको मटेरियल सेलेक्शन करना होता है मटेरियल जो आप सेलेक्ट करते हैं कि मुझे जो ब्रिक है पहली चीज तो फ्लाइस कहां से लेना है या अगर फ्लाइस ब्रिक लेना है तो या पिर आपको red bricks, clay bricks लेना है तो वो कहां से लेना है, कौन से contractor से लेना है, कहां से purchase करूँगा, सस्ती कहां से मिलती है ये बात की जानकारी लिए आपने, ऐसे ही आप aggregate यानि की गिट्टी की जानकारी लिए आपने, rate यानि sand की जानकारी लिए और cement, cement में फिर आप confuse होते हैं कि मै कौन से brand का लूँ, तो friends यहाँ पर क्या होता है, कि आप कुछ brand जो हैं जो popular है, आप उनकी ओर जाते हैं, जैसे कि, ultra tech, ambuja, ACC, sri, bandar, vangar, jk, jk lakshmi, jk pro, और भी बहुत सारी cement जो हैं, उनके नाम धीरे-धीरे आते जाते हैं, friends, अब जैसे कि, आपने cement का लगभग, आप maximum तोर पे कुछ brand select करते हैं, और आपका घर भी बनना ही start हो जाता है, तो यह आपको सायद जानकारी नहीं होगी, कि जो cement company है, वो एक engineer रखती है, वो आपका QC, QA हो सकता है, या MLE हो सकता है, अलग-अलग cement brand के हिसाब से अलग-अलग नाम दिये जाते हैं, और वो, या तो mobile bike lab रहेगी, या तो फिर van से आएंगे, वो mobile van रहेगी, और इनकी service free provide करनी की होती है, जहां पर इनके brand की cement जाती है, तो आप क्या कीजिए, जिस भी brand की cement ले रहे हैं, वहाँ पर आपको dealer से बात करना है, dealer को बताना है कि मुझे यह testing चाहिए, यानि कि आप concrete work करते हैं, तब इ इसे, यह चीज आपको धिहान रखना है, अकर आप M20, M15 जो भी great का concrete कर रहे हैं, और आप जिस इस्थिती में, यानि कि जो भी आपका ratio चला रहे हैं, वही ratio का आपको test करवाना है, आप work start होने से पहले एक बार बुला सकते हैं, अलग-अलग date के, या अलग-अलग month के batches के हिसाब से आप इनसे testing करवा सकते हैं, जो कि free of cost होती, इसमें आपका कोई cost नहीं लगता, इसके लिए आपको वहाँ नजदी की dealer या retailer जो है, जो आपको वहाँ से dispatch करता या supply करता है, आपको उनको ये चीज request करना है, कि मुझे ये service की जरूरत है, वो engineer जो भी है, उनकी conditions के ह इससाब से आपको time देंगे और उससाब से वह आ जाएंगे और आपके test करेंगे, अब वो करते क्या है, ये चीज भी आप समझ लिजे, मैं इसके उपर एक already video बनाया हूँ कि कैसे testing होती है, आपको सायद में उसकी link उपर description box में या फिर i button पर दे दूँगा, friends होता क्या है, कि वो 3 cube लेते हैं, उनको cube को फिल करते हैं, उसको second day cube को demold करते हैं, और उसके बाद पानी में रख देते हैं, जो कि 3 दिन, 7 दिन, 28 दिन में उसकी testing होती है, और उसके बाद आप अपने हिसाब से उसकी testing कर सकते हैं, average निकल जाता है कि इस cement की strength कितनी है, यानि कि ये आपका जो concrete बन रहा है, उसकी strength, अब strength क्या होती है, ये सभी मैंने उस वीडियो में आपको बताया हूँ, आप अगर वो वीडियो देखेंगे, तो आपको बहुत अच्छे से जानकारी लग जाएगी, अब friends, जब आपकी testing हो जाती है, तो आप यहाँ पर हो जाते हैं, निश्चि अगर होगा, तो आपका बहुत ही अच्छा result आएगा, वो engineer रहेंगे, उनकी expertise में, आप उनकी देखरेख में ये work कर सकते हैं, और आप जहाँ पर भी हैं, हर एक location में available हैं, सिर्फ आप जहाँ से cement लेते हैं, सबसे पहले आपको वहाँ पर ये बार पूछ लेना है, कि ये facility available है या नहीं, अगर नहीं है, तो आप brand दूसरा भी ले सकते हैं, क्योंकि ये आपको free of cost मिलती हैं, तो सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण है, अगर आप पूरा civil work बहुत अच्छा कर रहे हैं, और एक engineer की देखरेख में कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो testing ह होती है, engineer देखकर नहीं बता सकता कि आपकी जो cement है, या फिर ये कैसी है, जब तक इनके lab में test ना हो, friend इस कारण जो test होते हैं, machine से वो ज्यादा lab बाले important होते हैं, इस कारण आप इस सुविधा का और इस facilities का लाफ जरूर लें, और ये request करें, friends साइद आपके लिए ये दोस्तों के साथ share कीजिए, अगर नए आये हैं वीडियो पर तो इसको like करके और अपने दोस्तों के साथ subscribe करें, share करने के लिए बोलें, क्योंकि ये जानकारी तोड़ी unique है, friends मिलते हैं, next वीडियो में किसे अन्य टॉपिक के साह तब तक के लिए, thank you